मेरे प्रणाम। Jain Talks के 97 सेशन के अंदर आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ नील और आज मेरे साथ अहमदाबाद से जैन दर्शन के युवा विद्वान श्री प्रियांक भाई शाह जुड़े हुए हैं। सो, आज एक बहुत ही अद्भुत और बहुत ही इंटरेस्टिंग विषय के ऊपर बात होने वाली है। Dhanya Kumar एक अनुपम चरित्र, एक ऐसा चरित्र कि जिनके जीवन में से बहुत कुछ लर्निंग है। ऐसे तो ये बहुत बड़ा चरित्र है, पर आज प्रियांक भाई ये चरित्र को पूरा हमें आज के सेशन में बताने वाले हैं। तो मैं ऐसी आशा करता हूँ कि ये आपको बहुत उपयोगी होगा। आज का सेशन शुरुआत करने से पहले मैं आपको संक्षिप्त में प्रियांक भाई का परिचय देना चाहूंगा। प्रियांक भाई ने जैन फिलोसॉफी का अध्ययन श्री प्रेम सुरीश्वर जी संस्कृत पाठशाला तपोवन से किया है और साथ ही साथ काफी आचार्य भगवान, साधु भगवान, साध्वी जी भगवंतों के पास अध्ययन किया है। प्रियांक भाई करीबन 12 साल से कंटिन्यूअस जैन दर्शन का अध्यापन करवा रहे हैं साधु साध्वी जी और गृहस्थों को। प्रियांक भाई बहुत सुंदर रीत से विधि विधान करवाते हैं और आप सबको कहना चाहूंगा कि अभी फिलहाल उनका एक ऑनलाइन पाठशाला का एक इनिशिएटिव चल रहा है जिसके अंदर करीबन 5000 से लोग, 5000 से भी ज्यादा लोग डेली जैन धर्म के कोई ना कोई विषय के ऊपर स्वाध्याय करते रहते हैं। सो, ऐसे जैन दर्शन के युवा विद्वान प्रियांक भाई हमारे साथ आज पैनल पे है। प्रियांक भाई, आपका स्वागत है Jain Talks के 97 टॉक के अंदर। आपका आवाज नहीं आ रहा।
धन्य हर Dhanya Kumar, जिसका चरित्र सुनते हम धन्य हो जाए। हमारे जीवन में मालूम पड़े कि हमारे पास जो भी धन आ रहा है कोई पूर्व भव का पुण्य से आ रहा है। यह समझने के लिए आज हमको कथा सुननी है। कथा क्यों सुननी है? तो कि जीवन का जो थाक उतार दे, जीवन का जो थाक उतार दे, थकान दूर कर दे, उसको बोलते हैं कथा। आज हम सुनने जा रहे हैं चरित्र, किसका? Dhanya Kumar चरित्र। मैं पूछूंगा चरित्र क्यों सुनने का? नील भाई, चरित्र क्यों सुनने का? इसे क्या जरूरत पड़ गई कि Dhanya Kumar का चरित्र आज सुनने का है?
तो हमें चरित्र से चारित्र का निर्माण करना है। हमारा जो चरित्र है उससे हमें चारित्र का निर्माण करना है। तो इसलिए हमें चरित्र सुनना है। चरित्र से हमारे जीवन में अच्छे अच्छे गुण जो है वो हमारे जीवन में आते हैं, इसलिए चरित्र का हमको श्रवण करने का है। हम बात कर रहे हैं प्रतिष्ठानपुर की। आज हम जो बात कर रहे हैं वो प्रतिष्ठानपुर की, जहां जित शत्रु राजा, जहां जित शत्रु राजा और जित शत्रु राजा की नगरी में धनसार नाम का सृष्टि रहता है। ऑडियो નો પ્રોબ્લેમ છે નીલભાઈ?
ना, अभी आ रहा है क्लियर प्रियंक भाई।
ओके।
हाँ।
धनसार नामक का सृष्टि, उनकी पत्नी सिलवती, जैसे उनके जैसा उनका नाम ऐसे गुण वाली सिलवती नाम की पत्नी, और उनको तीन दिकरे, धनदत्त, धनदेव और धनचंद्र, ऐसे तीन लड़के, और तीनों लड़की के शादी ब्याह हो गया। यानी एक की पत्नी का नाम है धनश्री, दूसरा लड़का के पत्नी का नाम है धनदेवी, और तीसरी जो पत्नी है उनकी, दूसरा जो लड़का है, तीसरा लड़का उनकी पत्नी है धनचंद्रा। ऐसी तीन पत्नी, तीन लड़के, उनकी तीन पत्नी यानी पुत्र बहू। अच्छा संसार चल रहा था। पिता को लगा अब पूरा भार है वो दिकरा को, पुत्र को दिया जाए, पुत्र को भार दिया। और पिता जो थे वो धर्म आराधना में लीन रहे और दाम्पत्य जीवन चलता था। और दाम्पत्य जीवन में चौथा पुत्र का भी जन्म हुआ और उनका नाम दिया गया Dhanya Kumar. Dhanya Kumar उम्र होती है, थोड़ा थोड़ा बचपन आया, बच एकदम बाल्यावस्था से थोड़ा बाल्यकाल से आगे बढ़े, अब पढ़ाई करने का है तो विद्याशाला में गए, वहां सभी जो विद्या पढ़नी थी फट फट लेके पूरा पढ़ लिया और पढ़कर फिर वापस आया। और Dhanya Kumar का पिताजी, उनके पिताजी बहुत वखाण करते थे, बहुत इसकी अनुमोदना प्रशंसा करते थे, आहा उनका ज्ञान सभी जगह उनकी प्रशंसा चल रही थी। ये प्रशंसा देखकर तीन जो भाई थे वो तीन भाई को बहुत ईर्ष्या आ रही थी। और व्यवहार जगत में भी एक बात है सही है कि कभी भी पुत्र का वखाण कभी नहीं करना, व्यवहार में कभी भी पुत्र का वखाण नहीं करना है, गुरु की स्तुति करना है। गुरु ने हमारे लिए कुछ अच्छा काम किया तो गुरुदेव के सामने बोलते कि गुरुदेव आपका बहुत बहुत उपकार है, नौकर है, नौकर को पहले प्रशंसा नहीं करनी, क्योंकि पहले से प्रशंसा कर लेंगे। नीति शास्त्र में लिखा है कि पहले से नौकर की प्रशंसा नहीं करनी, क्योंकि नौकर के पहले से प्रशंसा करेगा तो वो काम बिगाड़ेगा। काम करने के बाद उनकी प्रशंसा करने की। पुत्र है, उनकी तो कभी भी प्रशंसा नहीं करनी है, और पत्नी है, उनकी बात प्रशंसा जो करनी है तो उनके मरने के बाद करनी है। ऐसा नीति शास्त्र में लिखा है कि पुत्र का कभी भी गुणों की प्रशंसा नहीं करनी चाहिए और पिता इतने प्रशंसा कर रहे थे, कर रहे थे और तीन लड़के, Dhanya Kumar के तीन जो भाई थे, उनको अच्छा नहीं लग रहा था। उनको अंदर से डंक रहा था, ये तो छोटा है, हम तीनों है, वो पूरी दिन मेहनत करता है। पिताजी के पास गए कि पिताजी आप नीति शास्त्र के विरुद्ध जा रहे हैं। नीति शास्त्र में स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि पुत्र का कभी भी बखान नहीं करना चाहिए और फिर भी आप उसकी प्रशंसा कर रहे हो, ऐसा नहीं चलेगा। पिता बोले, बात तो सही है कि जो है उस हिसाब से तो हम उनकी प्रशंसा कर रहे हैं, उसके गुण है, वो आने के बाद इतनी हमारे घर में धन संपत्ति बढ़ी है तो और जो आई है और टिक रही है वो उनके प्रताप से ही, और उनकी बुद्धि भी अच्छी है। मगर दिकरा मान नहीं रहे थे कि पिताजी आप गलत कर रहे हो। तो पिताजी ने बोला, देखो पुण्य से है तो परीक्षा की जाए, एक काम करते हैं, मैं चारे लड़के को एक एक दिन कुछ सोना मोहर देता हूँ, तीन सौ सोना मोहर में चारे लड़कों को देता हूँ, और आपको क्या करना है, इससे धन प्राप्त करना है। अच्छा, पहला लड़का तीन सौ सोना मोहर लेके गया बाजार में, बाजार में उनके से तीन सौ सोना मोहर से धन कमाई कुछ करके लाया, अपना जो कुटुंब था उनको खिलाया पिलाया, कुटुंब खुश हो गया। दूसरा लड़का था वो भी दूसरे दिन गया धन कमाने के लिए, कुछ खासा मिला नहीं, कुछ चोला जैसा मिला तो चोला सबको खिलाया। तीसरा गया, तीसरा गया तो कुछ परिवार वाले जो धन कमाए उसे तो कुछ कुछ खा पाए। अब भेजा Dhanya Kumar, Dhanya Kumar तो गया बाजार में, गया गया गया, वहां तो एक सेठ की दुकान मिली, सेठ की दुकान पे बैठा, वहां गया और सेठ के पास कहीं से एक चिट्ठी आई भोजपत्र में। भोजपत्र में देखा और चिट्ठी में लिखा था कि एक सार्थ आ रहा है। सार्थ पहले के काल में ऐसे बोलते कि सार्थ यानी व्यापारी पूरा सार्थ समूह के साथ आते हैं, उनको बोलते सार्थ पूरा, हम अभी के काल में बोले संघ, मगर यात्रा के लिए नहीं, मगर व्यापार करने के लिए संघ आया है। उनके जो फ्रेंड थे उन्होंने लेटर भेजा था कि भाई देखो एक सार्थ आ रहा है, उनको अपने गांव वापस जाना है और उनको वापस गांव में जाना है तो जाना है तो अभी जो करियाना लेके आया है उनको बेच के चला जाना है, बेच के चला जाना है, ऐसा मन में भाव किया, बताया।
चलो, वो सेठ ने लेटर देख लिया। अभी देखो, सबसे पहले जानकारी मुझे ही मिली है। मुझे जानकारी मिली, किसी को मालूम नहीं, एक काम करता हूँ, मैं घर पे जाता हूँ। अच्छा स्नान स्नान करके थोड़ा कुछ खा के मैं जाता हूँ। ये बात मालूम किसको पड़ गई है? Dhanya Kumar. Dhanya Kumar तो वहीं गया, वहाँ बीच में गए तो सार्थ मिले। सार्थ को आगता स्वागता किया, बाद में बोला, आपके पास क्या क्या है? सब बताया कि भाई मेरे पास इतना इतना है। बोलो, क्या, किस तरह से बेचना है? पूरा नक्की कर लिया। इसका जो लेखा, हमारा वो गुजरात में बोलते बाना खत। तो जो बाना खत करना था, वो बाना खत भी कर दिया, सब बेच दिया, नक्की कर दिया। बाद में जो सृष्टि की दुकान पे गए थे, <clears throat> ये वो महेश्वर श्रेष्ठी आए कि सार्थवा आपके पास क्या क्या है? सार्थवा ने बोला, हमने तो जो था सब बेच दिया। अभी बोचा, किसको बेचा? कि Dhanya Kumar को बेचा। ओ हो हो, मुझे चाहिए था, अभी मैं क्या करूँ? देखो, हमने तो बोल दिया है कि Dhanya Kumar को बेच दिया, अब मैं आपको दे नहीं सकता, क्योंकि हमारे जीवन में नीति वो बहुत बड़ी चीज़ है। ये Dhanya Kumar चरित्र समझते हैं, इसमें तो बहुत सारा बहुत बड़ा चरित्र Dhanya Kumar चरित्र संस्कृत में लिखा गया है। अभी तो आज को मैं इतना शॉर्ट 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 करके बता रहा हूँ कि इसमें बहुत सारे ग्रंथकार ने उपदेश भी बताए हैं, वो तो इतना मैं नहीं ले पाऊँगा, फिर भी थोड़ा कि हमारे जीवन में नीति जो है इसकी बड़ी कीमत है। नीति जीवन में कभी जानी नहीं चाहिए। तो वो बोले कि भाई देखो, हमने एक बार बोल दिया बोल दिया कि Dhanya Kumar को बेच दिया, अब मैं हमारी जीप वापस मैं नहीं ले सकता हूँ। यदि आपको चाहिए तो Dhanya Kumar से आप ले सकते हो। अभी गए, जो सेठ आए थे वो गए Dhanya Kumar के पास, देख तू अभी छोटा है, अभी तेरे को इतना बड़ा तू करियाना सब ले लिया है, तू कहाँ जाके बेचेगा, क्या सब करेगा, इससे अच्छा एक काम कर, सब मुझे दे दे और जो लेना है वो ले लो। तो Dhanya Kumar ने बोच, सोचा कि क्या करूँ, बोला कि बाद में सोचकर जवाब दिया कि देखो आप तो वडील हो, आप वडीलों ने बो, बोला है तो हम इसको मना भी नहीं कर सकते क्योंकि आप वडील हो। अभी देखो ये भी हमारे जीवन में सीखने की चीज है। कभी भी हमारे वडील है, माता है, पिता है, कोई बड़े घर में है, यदि हमारे लिए कुछ भी बोले तो इसको मना नहीं करना चाहिए। तो आप वडील हो तो इसका वचन में किस कैसे इसको उत्थाप यानी कैसे मैं मना कर सकता हूँ। बाद में बोला तो कोई बात नहीं, तो के लाख सोना मोहर दीजिए, और लाख सोना मोहर दे दिया। और Dhanya Kumar घर पे आया। घर पे आया तो सबको, परिवार को तो खिलाया, मगर उनके और भी जितने भी रिलेशन वाले थे उनको भी बुलाया, सभी को खिलाया और सब खुश खुश हो गए और Dhanya Kumar का प्रशंसा करते करके घर के घर पे गए। और उन, उनकी जो भाभी थी, और भाभियों को अच्छे अच्छे घरेना दिया और भाभी भी खुश हो गई, अच्छा दिए रहो, आपने अच्छी अच्छी चीज लाके दिया और आपका पुण्य प्रभाव से ये सब हो रहा है।
ये बात सभी को अच्छा लगा। किसको अच्छा नहीं लगा होगा? उनके तीन जो भाई है, उनको अच्छा नहीं लगा। यानी फिर से तीनों भाई ईर्ष्या करने लगे, पिताजी, ये तो एक बार होता, हर बार थोड़ा होता है। अब मेरे भाई की है, छोटे बच्चा है, क्योंकि व्यापार में व्यापार करना, उघरानी लाना सब जो है वो हम करते हैं। पिताजी अब गलत गलत प्रशंसा मत करो। तो पिताजी ने बोला, कोई बात नहीं, फिर से परीक्षा करते हैं। तो फिर से कुछ सोना मोहर दिया, क्योंकि पूर्व के कालीन में वहाँ आता है संस्कृत ग्रंथ में कि चारों पुत्रों को चौसठ सुवर्ण मासा दिया, मगर वो अभी के काल में है नहीं, तो अभी के समझने के लिए दे कुछ सोना मोहर दिया। फिर गए, पहला गया, कुछ फायदा नहीं हुआ। दूसरा था वो गया था, इसमें भी जो था उसमें से भी कम करके आया। तीसरा था वो तो कुछ कर ही नहीं पाया। और Dhanya Kumar जो था वो Dhanya Kumar बाजार में गया, देखा तो अपशकुन हुआ। अपशकुन के कारण नहीं करना है, नहीं जाना है। फिर से आगे गया, आगे देखा तो वहाँ पशु, यानी पशु खरीदने की जो बाजार थी, जहाँ पशु अलग अलग पशु मिलते थे, वहाँ जा रहा था, वहाँ सुकन हुआ। चलो अब सुकन हुआ, कुछ काम हो जाएगा। और वहाँ देखा तो मेंढ यानी घेटा, क्या बोलते हैं हिंदी में नील भाई? मेंढी बोलते हैं घेटा?
हाँ, शीप, शीप इंग्लिश में शीप के बाद।
हाँ सीप, हाँ इंग्लिश में सीप बोलते हैं। तो वहाँ देखा एक सीप देखा, और सीप जो था एकदम लक्षण बनता था। हमारे यहाँ लक्षण वाले जो है इसकी बहुत कीमत वैल्यू रहती है। तो जहाँ लक्षण वाला था वहाँ वो घेटा ले लिया, उनको थोड़े पैसे दे दिए और आगे जा रहा था। और आगे गए और राजकुमार थे। पूर्व के कालीन में स्पर्धा चल रही थी कि घेटा जो होते सीप, दोनों सीप को एक साथ में युद्ध करवाते थे और जिनका सीप जीत जाता है उनके साथ शरत लगती है। तो ये धनसार श्रेष्ठी का पुत्र ये Dhanya Kumar था, वो सीप लेके जा रहा था। तो ये सीप लेके जा रहा था तो राजकुमार ने बोला कि देखो ये धनसार श्रेष्ठी का लड़का है, एक काम करते उनके साथ शरत लगा देते हैं, कुछ काम हमारा हो जाएगा। तो इसी तरह उनके साथ शरत लगाई, देखो भाई तुम्हारे साथ ये सीप है, हमारे पास भी सीप है, दोनों को युद्ध कराएँगे, जो जीतेगा उनको क्या करने का, जिसका हार जाए उनको लाख रुपया लाख सोना मोहर देने का। Dhanya Kumar ने सोचा लक्षण बनता है, है दुर्बल पर लक्षण बनता है इसलिए जीतेगा। कोई नहीं, Dhanya Kumar ने हाँ बोल दिया और युद्ध करने के लिए तैयार हो गया।
तैयार हो गए और युद्ध चला और युद्ध में हो गया। Dhanya Kumar का जो शिप था, घेटा था, उनका जय हो गया। तो जय हो गया तो अभी तो लाख सोना मोहर तो देना <laughs> पड़ेगा। लाख सोना मोहर दे दिया। राजकुमार ने सोचा बात तो सही है, ये उनका जो घेटा शिप है वो है दुर्बल, मगर है लक्षणवंत, युद्ध कर सकते, एक काम करे ये घेटा हमारे पास ले लेते हैं। चलो, तो राजकुमार ने बोला कि देखो ये जो घेटा है आपके काम का नहीं है, और आप जो है वो सेठ के लड़के हो, और आपको पशु रखने का ये सब आपको क्या करने का, एक काम करो हमको दे दो, और यदि आपने जितने रुपये में लाया है इससे थोड़ा कुछ बढ़ा के हम आपको दे देते हैं, बोलो क्या करना है। तो Dhanya Kumar ने सोचा, Dhanya Kumar ने बोला देखो ये तो हमने मेहनत करके लाया है, और एक घेटा का जो है मैं पैसा लूंगा, मगर कितना, एक लाख सोना मोहर लूंगा। ये राजकुमार थे। और देखो ये जुगारिया लोग होते हैं जो जुगार सट्टो खेलने वाले, वो लोग खरीद लेते हैं। तो उन्होंने एक छोटी कीमत वाला भी घेटा जो था वो उन्होंने खरीद लिया। हाँ, अब जो खरीद, खरीद लिया, अभी फायदा एक लाख जीते, एक लाख घेटे के, दो लाख सोना मोहर लेके घर पे आए। उनके पिताजी तो उनकी प्रशंसा करने लगे। प्रशंसा तो हुई, मगर तीन जो भाई थे उनको अच्छा नहीं लगा। ये पिताजी ये अपना लड़का क्या कर रहा है, ये तो जुगार में कमा के आया, ये तो जुगार में कमा के आया, मगर रख के भी आ सकता था, ऐसा करना नहीं चाहिए। <clears throat> फिर के तीनों भाइयों को क्या किया, ईर्ष्या थी। फिर पिताजी ने सोना मोहर दिया, कुछ सोना मोहर दिया, जाओ कुछ कमा के आओ। तीनों भाई बाजार में गए, मगर लाभांतराय कर्म का उदय था, कुछ नहीं मिल प्राप्त कर पाए। देखो कथा में हमें प्राप्त करना है। तीन भाई कमाने के लिए जाते हैं, उनको कुछ प्राप्त नहीं होता है, और जो Dhanya Kumar है उनके पास प्राप्त होता है। तो अभी समझना है, तीन को प्राप्त नहीं होता है और एक को होता है। मेहनत तो चारों लोग कर रहे हैं, तो इसमें कुछ कारण है, तो अपना कर्म है। तो हमें कर्मवाद, हमारे जिस तरह से हमने पूर्व भव में अच्छा काम किया होगा तो इस भव में हमको अच्छी चीज मिलेगी। पूर्व भव में कुछ बुरा काम हमने किया होगा तो हमारे साथ बुरा होगा। तो हम जीवन में ध्यान में रखना है कि हमारे जीवन में अच्छा ही करना है, कभी भी कुछ भी बुरा नहीं करना है। और हमारे गुरुदेव हमको ऐसे बार-बार बताते हैं, आपको कैसा अच्छा लगता है कि मेरे साथ कोई अच्छा व्यवहार करे, मुझे अच्छा लगता है। जो चीज हमें अच्छी लगे दूसरे के साथ वैसे ही चीज करनी है। तीनों भाई तो कुछ प्राप्त नहीं कर पाए, और ये जो था वो तो गया, आगे आगे जा रहा था।
और देखा लकड़ी की बाजार थी, लकड़ी की बाजार में गया। देखो बहुत कुछ सीखने की चीज है। लकड़ी की बाजार में गया और वहां कुछ एक चीज हुई थी, वो चीज सुनने जैसी है। तो वहां धनप्रिय नाम का एक वो शहर जो था, वहां जहां ये लकड़ी बाजार में गया, वो गांव में एक धनप्रिय नाम का एक सेठ रहता था। इतना कंजूस, अपने लड़के को कुछ देता नहीं था। वो बहुत मेहनत कड़ी मजूरी करके कुछ भी धन बहुत प्राप्त किया, मगर वो हमारे आता है ना मम्मन सेठ की तरह, मान लो कि उसका दूसरा भाई था नहीं हो समझने के लिए, हाँ। तो ये धनप्रिय सेठ कुछ भी धन यूज नहीं करता। यदि उनके पास मालूम पड़े कि भिखारी आया तो दरवाजा बंद कर देता था, भिखारी को मुख दिखाने का ही नहीं। तो ऐसे और कहीं भी अपनी भाषा में बोले कहीं पिक्चर देखने का, नाच गान कुछ भी देखने के लिए जाने का नहीं, क्योंकि जहां जाएंगे तो पैसा खर्च होगा, तो वो कुछ नहीं करना था। और धन इकट्ठा किया, अभी कुछ करो ये धन में रखो कैसे, उनने सोच के क्या किया, एक जितने भी धन था उनका वो पूरे पैसा का उन्होंने रत्न में, डायमंड में, हीरा माणिक में कन्वर्ट कर दिया, यानी ला दिया। अभी बोला ये रखो कहाँ, बाद में सोचा और उन्होंने लकड़ी का एक पलंग बनाया। पलंग के चार पहिए, इस जो रहता ना, जो चार पई पाई, इसको अंदर रख के इसमें होल करवा दिया, इसमें सभी रत्न डाल दिया, ऊपर से पैक कर दिया, चारों पाया रत्न से भरे हुए। और अपने पुत्र को बुलाया कि देखो बच्चा, मेरी एक इच्छा है कि जब भी मैं मर जाऊं तब मैं पलंग के साथ, ये जो खाटला है, ये पलंग के साथ मेरा अग्नि संस्कार करना। देखो धन की कैसी मूर्छा है, कैसे कैसे लोग होते हैं, और हम सोचते हैं देखो ये कैसे पिताजी है, मेरे, मेरा अग्नि संस्कार ये खाटले के साथ करना, ऐसा अपने भावना पड़ी है। हमारा भी जीवन में ऐसा है कि हम पूरी दिन, दिन रात दौड़ते रहते हैं। हम क्या करते हैं, दिन रात दौड़ते हैं, नहीं अपना शरीर का देखते, नहीं परिवार को टाइम देते, नहीं खुद आनंद लेते, नहीं कुछ धर्म करते। हाँ, उनका जैसा ही हमें वो धन इकट्ठा कर रहे हैं, हम ऐसे ही भाग रहे हैं, हम हमारी कक्षा से धन इकट्ठा कर रहे हैं, वो उनकी कक्षा से। तो वो लोभिया था, किया गया भाई पिताजी मृत्यु हो गए, अपने बच्चे ने कभी भी खटले के साथ कभी स्मशान यात्रा जाती नहीं है, मगर बच्चे ने बताया हमारे पिताजी की बहुत इच्छा थी तो उनको तो इसमें ही ले जाना पड़ेगा, कोई बात नहीं। तो पिताजी को इसी के साथ ले गए।
वहाँ तक तो बराबर है, मगर वहाँ स्मशान आया। स्मशान में अब जलाने की बात आई तो वहाँ का जो चांडाल रहता है, वो बोलता है, कुछ भी हो जाए, एक खटले के साथ तो अग्निदाह नहीं दिया जाएगा। वो मना ही कर रहा है, नहीं भाई मेरे पिताजी की इच्छा है, नहीं होगा, इधर तो हमारा ही चलेगा। बाद में उनके परिवारजन वाले बोले, भाई तुम्हारे पिताजी की इच्छा थी ना कि खटली के साथ लाने का, वो खटला के साथ ला दिया, बस अभी इसके साथ चर्चा करने से क्या फ़ायदा, वो बोले वो करने का है। अच्छा इसे ला दिया। अभी वो चांडाल था, वो चांडाल सोच रहा था कि देखो एक खटला जो है वो रख के हमें क्या करने का, एक काम करो इसको बाज़ार में जाके बेच दो, हमारे पास तो बहुत सारे खटले हैं, खटला है, अभी इसको पलंग को रखेंगे तो फिर से घर में जगह रोकेगी, ज़रूरत तो है नहीं, एक काम करो बाज़ार में बेच दो तो थोड़ा कुछ रुपया आएगा। बाज़ार में बेचने के लिए गया, सबको मालूम पड़ेगा धनप्रिय सृष्टि का मरा हुआ खटला है, कोई लोग लेने के लिए तैयार नहीं थे। और Dhanya Kumar ने देखा ये तो हमारा काम का लग रहा है, Dhanya Kumar ने खरीद लिया और खाटला लेके घर पे आया। घर पे आया और वहाँ रखा। बाद में पिताजी ने, और यानी उनके पिताजी धनसार सृष्टि में लगे खटला है वो अंदर ले जाओ, तो तीन बहुओं जी थी वो खटला को ले जा रही थी, वो ले जा रही थी, अंदर वहीं कहीं अटक गया और इसका जो एक पाई था वो टूट गया, और जैसा पाई टूटा और वहाँ से इतने सारे रत्न निकले। ओहो हो, सच में ये पुण्यशाली है, सच में ये पुण्यशाली है। हमारे जीवन में भी बोलते हैं, देखो तो चरित्र में बहुत सारा कुछ सीखने मिलता है। कहीं चीज ऐसी होती है जो चरित्र से हम क्या ग्रहण करते हैं वो हमारे पर रहता है। नील भाई इसमें एक और चीज मिली है, धन कैसे रखा जाता है, कहाँ रखा जाता है। <laughs> ये सभी चीज चरित्र में बहुत सारी चीज मिलती है हमें जानने में कि ये इस जगह रखा, इस तरह से रख सकते, इस तरह से कन्वर्ट कर सकते, पूरा सीखने मिलता है। बाद में मालूम पड़ गया कि तो बहुत पुण्यशाली है। तीनों भाई ने सोच लिया कि कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ तो करना पड़ेगा, ऐसे सोच रहे। सामान्य रूप से तो धंधा कुछ कर रहे हैं, सामान्य रूप से भाई के साथ भाई का संबंध रखते, मगर भाई अच्छा लगता नहीं है। एक दिन ऐसा हुआ कि उनके गाँव में एक समुद्र में जहाज आया, और जहाज आया और वहाँ जहाज का जो स्वामी था, जो स्टीमर था, बहुत बड़ी स्टीमर था, बोट था, वो इसका स्वामी जो था वो मर गया। और वहाँ के अभी मर गया तो कोई स्वामी नहीं है, बाद में अंधाधुंधी होती है। तो इसलिए सभी लोगों ने सोचा एक काम करते, हम ये गाँव के जो राजा है राजा के पास जाते और राजा को बात करते हैं। राजा को बता के राजन देखो हमारा स्वामी था, वो स्वामी क्या हुआ है, वो मर गया है, कुछ भी करके हमारा जो करियाना जो है इसका कुछ सुलटा दो। तो उसको सुलटाने के लिए सब बात किया कि जो आए और हमारे भाग में जो है वो दे दो। राजा ने बोला, सभी नगर के सृष्टि को बुलाओ। दूसरे दिन बुला दिए सभी को। बाद में सभी व्यापारियों ने बोला कि सभी व्यापारी आ गए हैं, मगर एक व्यापारी नहीं आए। धनसार सृष्टि वो आए नहीं है। धनसार सृष्टि को बुलाने के लिए गए और धनसार सृष्टि थे। उनने क्या किया, भाई दिख रहा है, तीन दिखरा को बोला, भाई जाओ, तुम जाओ राजा के पास करियाना कुछ खरीद के ले आओ। वो बोला ऐसा थोड़ा, भेजो Dhanya Kumar को, वो अच्छा कमाता ना, भेजो उनको। और वो गया। राजा ने सभी को जहां नियुक्त किया था वो सभी ने क्या किया, खरीदने, राजा ने कहीं चीज की मिनिमम कीमत रख दिया, भाई इतने में तो जाना ही चाहिए। सभी चीज बेचते बेचते गया और वो जहाज में छोटे छोटे कलश थे और कलश में मिट्टी भरी हुई थी और सभी चीज भी खरीद लिया सभी ने, मगर जो कलश थे और कलश में जो मिट्टी थी वो मिट्टी खरीदने के लिए कोई तैयार नहीं था। बाद में बेचना तो था, तो सभी व्यापारियों ने देखा, ए देखो ये धनसार सृष्टि का लड़का आया है, देखो पहली बार खरीदी करने के लिए आया और पहली बार मंगल के लिए क्या करो, एक घड़े दे दो, क्योंकि घड़ा है वो मंगल करता है। मगर Dhanya Kumar था, उनको तो मालूम पड़ गया कि ये मिट्टी क्या है, उनको तो सब मालूम पड़ गया था, दे दिया और वहां घर पे चला गया। और वो बोले, भाई ये देखो देखो खरीद के लाए, क्या लाया, मिट्टी खरीद के लाया, हाँ कुछ क्या है खरीदने की चीज है मिट्टी? तो कुछ बोला नहीं। तब, तब बोला कि कोई बात नहीं। वो माटी के लोटे व्यापारी ने दे दिया, घर पे लाए और बोला कि एक काम करो, थोड़ा कुछ तांबा लाओ, थोड़ा लोखंड लाओ, लोहा, और ये सब में ये माटी जो है वो माटी डालो। और माटी डाली, ओहो सोना हो गया। भाई भी आश्चर्यचकित, भाभी बहुत हो गया। और ये बात आजू बाजू में सबको मालूम पड़ गई। राजा को बात बताई कि राजन ये सृष्टि का लड़का है, वो इतना सारा ले गया, एक छोटी सी मूल्य वो माटी करके वो क्या गया, छोटी सी दाव में छोटा रुपया दे के बहुत सारी महंगी चीज वो ले गया। और राजा ने बोला कि बुलाओ उनको। और राजा ने सोचा कि बात तो सही है, मगर कोई भी बाहर से कोई भी व्यक्ति बोल दे तो उनका स्वीकार करना नहीं चाहिए। इसको मैं Dhanya Kumar को बुलाऊं। Dhanya Kumar को बताया और क्या बात थी, ये मट-, मिट्टी की क्या है, सब बात बता दिया कि भाई राजन ऐसा ऐसा हुआ था, ये सब व्यापारियों ने मुझे छोटा लड़का समझ के, उनको मालूम नहीं था कि तिजनतुरी माटी है, ऐसे माटी करके मेरे, मेरे को दे दिया है। और यदि और मेरे घर पे और भी बहुत सारी मिट्टी पड़ी हुई है, तिजनतुरी माटी है, और ये तिजनतुरी माटी यदि आपको चाहिए तो मैं आपको भी दे दूं। राजा ने सोचा कि नीतिमान है, मगर उन्होंने खरीद लिया तो मैं वापस भी मांग नहीं सकता हूं। और राजा ने बोला कि एक काम कर, तू बहुत बुद्धिशाली है, तू बहुत बुद्धिशाली है, काम कर, हमारी राज्य दरबार में भी तू आता रहना, क्योंकि तू नीतिमान है। ऐसे करके अब राज्य दरबार में हर रोज आने लगा। अभी राजा का सम्मान मिल रहा है तो किसको अच्छा नहीं लगता? अच्छा लगता था। ये तीनों भाई थे, वो तीनों भाई को अच्छा नहीं लग रहा था। और एक बार वो घर पे था और उन्होंने तीन भाइयों ने नक्की कर लिया कि एक काम करता हूँ, ये भाई को मार ही देते हैं तो हमारा काम होगा, क्योंकि जब तक ये ज़िंदा है तब तक हमारे पिताजी हमारे वखाण कभी भी करेंगे नहीं। एक काम करता हूँ, ये इनको मार ही देता हूँ। ये बात मालूम पड़ी उनकी भाभियों को, मगर भाभी उनके जो Dhanya Kumar के गुण थे उनके गुण से आकर्षित थी, तो उन्होंने बताया कि दियर जी है हमारे पति मगर है दुष्ट, आपको मारने की बात सोच रहा है। Dhanya Kumar ने देख लिया कि संसार का स्वरूप है, लोग अपने थोड़े कुछ स्वार्थ के लिए किसी का भी नष्ट कर देते हैं, ये सोच लिया। और Dhanya Kumar ने सोचा कि एक काम कर दे, इधर से मैं चला जाता हूं, क्योंकि शास्त्र में लिखा है हाथी जो होता है हाथी से हजार हाथ दूर रहना चाहिए, जो घोड़ा है उनको सौ हाथ दूर रहना चाहिए, और सिंग वाले शिंगड़ा वाले जो होते हैं वो प्राणी से दस हाथ दूर रहना चाहिए। मगर जो दुर्जन होते हैं उनसे तो क्या है, दुर्जन के पास रहना नहीं चाहिए, परदेश चला जाना चाहिए। तो वो तो परदेश चले गए। अभी गया परदेश तो वहाँ एक खेडूत था और वो खेतर में वहाँ झाड़ के नीचे बैठा और खेडूत ने देखा ये भूखा आदमी है, मैं इसको कुछ दूं, तो बोला कि लो कुछ। मगर Dhanya Kumar ने बोला मैं बिना मेहनत कुछ ग्रहण नहीं करूँगा, यदि आप अनुमति देते हो तो मैं आपका जो खेतर है इसमें खेत जो है इसमें मैं थोड़ी कुछ खेती करूँ, कृषि काम करूँ, बाद में आप मुझे जो कुछ देना है दो। गया Dhanya Kumar, क्योंकि जो सज्जन पुरुष होते हैं वो अपने बल पे खड़े होते हैं। गया खेतर खेतने के लिए गया और वहाँ जैसे हल लगाया, खटाक दे के आवाज आया, खटाक दे आवाज आया, चेक किया तो वहाँ से मीना सोना मोहर का चरू मिला। और जैसे चरू मिला और खेडूत को दिया कि आपका ये चरू लीजिए, तो वो बोला मेरा ये चरू नहीं है, आपने खोला तो आपका, वो बोला आपका, मगर वो लेने के लिए तैयार नहीं हुआ। Dhanya Kumar ने नहीं लिया, खेडूत को ही दे दिया। और खेडूत ने भी सोचा कि देखो भाई मेरे घर पे रहेगा तो आजू बाजू में लोग कहेंगे, तो एक काम करो मैं राजा को ही बता देता हूँ, नहीं तो लोग बोलेंगे इतना सारा धन आ गया कहीं से कुछ किया तो राजा को बताए। राजा ने पूरी राजा को पूरी बात बताई कि भाई ऐसा एक आदमी आया था वो खेड़, तो राजा ने सोचा यदि ऐसा कोई परदेसी है वो भी कुछ दे देता है तो मैं भी उन खेडूत को दे दूँ। खेडूत को सब दे दिया।
और वहीं से तो क्या होता, Dhanya Kumar आगे चला गया, आगे चला, आगे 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 पोते चलते गया। और वहाँ एक रात सुबह में जो जग गया था, सुबह में पहला प्रहर में, हमारा तो क्या होता है, हम तो सूर्यवंशी, सूर्य उदय के पहले नहीं, सूर्य उदय के बाद, और कहीं तो नवकारशी वंशी, नवकारशी आने के बाद ही जागते हैं, कहीं लोग तो पोरशी वंशी यानी पोरशी नौ बजे के बाद ही जागते हैं, और कई लोग तो दोपहर के टाइम होते तब जागते हैं। मगर ये Dhanya Kumar था, हमारे जीवन में कुछ यश कीर्ति कुछ बल प्राप्त करना है तो हमें क्या करना चाहिए, निद्रा को छोड़ देना चाहिए। निद्रा, झगड़ा जो है वो झगड़ा नहीं करना है। आहार में खाने में बहुत लालसा नहीं करनी चाहिए। लोग बोल रहे हैं पिज्जा पाव भाजी खाए बिना चलता नहीं, देखो एक साल से सब चल रहा है ना आराम से, हाँ तो हम त्याग कर सकते हैं। क्रोध, हमारे जीवन में क्रोध नहीं होना चाहिए, और काम, कोई भी विजातीय तत्व देख के इसके आकर्षण नहीं होना चाहिए। ये पाँच दोष हमारे जीवन में नहीं होना चाहिए। तो वो निद्रा पहले जाग गया और वहाँ एक सियाल, फोक्स की वाइफ, इसका आवाज सुनाई दिया, इसका आवाज सुनाई दिया। और उनको Dhanya Kumar तो सुकन अपसुकन को जानता था और पक्षी का आवाज के अर्थ भी समझ पा रहा था। तो वहाँ उनके पक्षी का आवाज सुना और आवाज सुनकर क्या हुआ, तो ये आवाज उन्होंने सुन लिया और मालूम पड़ा कि एक कह रहा है कि ये जो पास में जो नदी है, नदी में एक सब आ रहा है और सबके सब यानी मर्दा मृत शरीर, इसके केड़ में, इसकी कमर में कुछ रत्न है, तो एक काम कर, रत्न तू ले ले और सब मुझे दे दे। Dhanya Kumar तरत समय तरत खड़ा होके जहाँ गया, नदी के पास गया, वहाँ मर्दा आ रहा था, मृत सब आ रहा था, सबको उठा लिया, वहाँ से रत्न ले लिया और सब सियाले फोक्स की वाइफ तो मरा हुआ था, दे दिया, फायदा हो गया। और वहाँ से आगे जाते जाते वो उज्जैनी नगरी में गया। उज्जैनी नगरी में था और उज्जैनी नगरी में वो राजा ने एक पहेली रखी थी। देखो पहेली वो से बहुत बहुत सारी चीज है, मगर अभी मैं बहुत शॉर्ट कर रहा हूँ। ज्यादा चरित्र देखना है तो संस्कृत में भी इसका चरित्र है और Dhanya Kumar चरित्र बहुत बड़ा अच्छा तरीके से लिखा हुआ है, मगर अभी हमें को जो भाव समझना है Dhanya Kumar चरित्र, वो भाव के साथ जा रहा हूँ। और इसी तरह राजा ने पहेलिया दिया था, पहेली को उन्होंने पार कर दिया और वहाँ के आगे के एक स्टेज पे वो Dhanya Kumar को रख दिया और Dhanya Kumar था वो उनको मंत्री बना दिया। और मंत्री बनाने बाद एक दिन वो महल में थे और महल में थे और महल के पास में से कई गरीब लोग जा रहे थे जिसके पास कुछ कपड़े चिथड़े हालत है, वो ऐसी कक्षा में देखे और देखा, ओ ये तो मेरे पिताजी हैं, मेरे भाई मेरे भाभियाँ सब हैं।
उनको बुलाया और उनको बुलाया और बात किया कि पिताजी ऐसी किस तरह से आपकी दशा हुई। पिताजी ने बोला कि तू तो जैन धर्म पढ़ा हुआ है, तेरे को कर्म की क्या बात बताए। मगर पूरी जिस तरह से स्टोरी हुई कि देखो भाई कुछ चोर लोग चोरी गए, कहीं राजा ने ले लिया, ऐसे करके पूरा हम खाली निर्धन हो गए। और Dhanya Kumar ने क्या किया, सबको अपने ये वहां रख दिया। और Dhanya Kumar तो राजा का मंत्री था, तो वो तो ढोल नगारे के साथ ही जाएगा राज्य दरबार में, ढोल नगारे के साथ वापस आ रहा था। उनके जो भाई थे, देखो दुष्ट लोग वो अपनी दुष्टता नहीं छोड़ते। पिताजी अभी Dhanya Kumar के पैसे से सब रह रहे, फिर भी बोले पिताजी हमें अच्छा नहीं लगता, हमारा एक काम करो, चारा भाई का जो धन है वो बंटवारा कर दो, हमें हमें इधर रहना नहीं है। धनसार ने बताया कि देख किस तरह से अब सब प्राप्त किया है, छोड़ दो। ये बात सुन लिया किसने, Dhanya Kumar ने। Dhanya Kumar ने सोचा देखो ये झगड़ रहे हैं, हमें इधर रहना नहीं है, ये सीखने मिलता है। यदि हमारा पुण्य होगा, यदि घर का हमारा बंटवारा हो रहा है, जितना नसीब में होगा इतना आएगा ही, झगड़ा करके क्या लेने का, नसीब में होगा वो कहीं से ना कहीं ना कहीं आएगा ही। अभी मेरे जीवन की बात करो तो अभी वो बात अभी कहने के टाइम नहीं, मगर जीवन में, हमारे जीवन में कभी भी नहीं सोचा हुआ ऐसा लाभ होता है। तो उन्होंने एक काम करो, ये झगड़ रहे, एक काम करो पूरा ही दे दो, चला गया। पुण्यशाली को चिंता नहीं रहती है, हमारे, हमारे पुण्य पे ही भरोसा नहीं है, क्या करें। Dhanya Kumar था वो तो वहीं से छोड़ के चला गया, आगे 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 गया, मगध देश में गया, मगध देश में, और मगध देश में जा रहा था और मगध देश के तरफ जा रहा था, बीच में आई गंगा नदी, गंगा नदी में वो मुनि भगवान को देखा और समझ गए कि मुनि भगवान के दर्शन हुए, हमारे कुछ ना कुछ हंड्रेड परसेंट फायदा होगा। साधु भगवान के पास गए, साधु भगवान ने अच्छी कुछ देशना समझाया और बताया कि भाई देखो इस संसार में कुछ रहने जैसा नहीं है, संसार में विषय भोग जो है वो भुगतने जैसा नहीं, पूरा समझाया। और Dhanya Kumar को समझ में आया और Dhanya Kumar ने चौथा व्रत लिया। देखो ध्यान में रखना है, चौथा व्रत लिया इसका मतलब क्या है वो ठीक तरह समझो। स्व-, स्वदारा संतोष, यानी अपनी जो पत्नी है उनके साथ भोग भोगट सकते, बाकी किसी के साथ नहीं। उन्होंने किसी पर स्त्री है उनके साथ जो है इसको हमें विषय सेवन नहीं करना है, ऐसा नियम लिया और आगे गया आगे गया और गंगा नदी का किनारा है, गंगा नदी के किनारे पे वहां पे सोया है और वहां जाकर और गंगा देवी ने ये Dhanya Kumar का रूप देखा। देवी होते हुए भी उनको काम विकार जागृत हुआ और काम विकार जागृत हुआ और उनके साथ भोगने की बात किया, मगर उन्होंने बता गंगा देवी को पूरी बात बताई, देखो ये ब्रह्मचर्य का पूरा पालन करें, अब्रह्मचर्य पालन जो पालन करता है उसको कुछ कल्याण होता नहीं है। ये मेरा जो रूप आदि जो मिला है वो किसके कारण से मिला है, ब्रह्मचर्य के कारण से मिला है। इसी पूरी गंगा देवी को बात बताई और गंगा देवी खुश हो गई और गंगा देवी का काम विकार शांत हो गया और गंगा देवी ने गिफ्ट दिया चिंतामणि रत्न।
हाँ देखो, पुण्यशाली को तो सब कुछ मिलता है। हमारे यहाँ घर पे एक रुपया रखो ना तो सौ रुपए की नोट दरवाजे पे रखो तो वहाँ से ले जाएगा, बचेगी नहीं। और गंगा देवी ने ये दिया और आगे आगे जा रहा है और आगे वो क्या होता है, Dhanya Kumar जो है वो प्राप्त कर रहे हैं, सुख प्राप्त कर रहे हैं और आगे जाते मगध देश में पहुँच गए। मगध देश में पहुँचे हैं और वो टाइम पे क्या हुआ था कि कोई राजा ने अभय कुमार मंत्री को, वेश्या ने क्या किया था, उनको कुछ कपट करके अभय कुमार को उठा गए थे। क्योंकि मगध देश श्रेणिक महाराजा मंत्री थे अभय कुमार, बहुत बुद्धिशाली थे। और वो नगरी में ऐसा हुआ कि राजा का जो हाथी था, वो हाथी, वो थोड़ा सेचनक जो हाथी था वो कंट्रोल में नहीं आ रहा था। और कंट्रोल में नहीं आ रहा था, मिच्छा दुक्कड़म राजगृही नगरी में गए और राजगृही नगरी में वहाँ रहते थे और वहाँ रहते थे, वहाँ एक कुसुमपाल सृष्टि रहते थे। और कुसुमपाल जो राजगृही नगरी में गए हैं, कुसुमपाल सृष्टि रहते थे और उनका एक उद्यान था, वो उद्यान पूरा सूख गया था। मगर वो रात्रि, एक रात्रि ये Dhanya Kumar वहाँ सोया और सोने के कारण क्या हुआ, उनका पूरा जो उद्यान था वो फूला फाला हो गया, यानी पूरी ग्रीनरी ग्रीनरी हो गया। और उनका जो उद्यान पालक जो था वो कुसुमपाल सृष्टि को बताया कि सृष्टि जो बात ऐसी हुई है कि ये आने के कारण क्या हुआ, सब पूरा पूरा ग्रीनरी ग्रीनरी हो गया है। तो वो तो कुसुमपाल सृष्टि खुश हो गया। तो कुसुमपाल सृष्टि ने उनको घर बुलाया, खाया पिलाया, सब अच्छा किया और उनकी लड़की दिकरी कुसुमश्री उनको दे दिया। देखो कभी भी ये देते हैं तो गुण देख के देते हैं। क्या करते हैं, गुण देख के उनकी लड़की को कुसुमश्री को दे दिया और पाणी ग्रहण हो गया, लग्न हो गया, अच्छी तरह से ब्याह व्याह हो गया, सब कुछ दे दिया। मगर ससुर बोलते हमारे घर रहो, मगर देखो ससुर के घर पे रहना अच्छा नहीं है। तो उन्होंने बोला हम तो कुछ भाड़े का मकान लेके रहेंगे। और गंगा देवी ने चिंतामणि रत्न तो दिया था, उनके साथ अच्छी रिद्धि सिद्धि प्राप्त कर लिया। और एक बार वो नगरी में, राजगृही नगरी श्रेणिक महाराजा के मगध देश, इसमें राजा का हाथी सेचनक हाथी था। वो सेचनक हाथी जो था वो कंट्रोल में नहीं आ रहा था, ओवर कंट्रोल बहुत इसका वो कंट्रोल में नहीं आ रहा, ऐसे वैसे भाग रहा, सब कुछ तोड़ रहा था। अभी राजा ने श्रेणिक महाराज ने देखो अभय कुमार होता तो ये कुछ होता नहीं है, मगर अभय कुमार तो किसी ने अपहरण कर लिया है, मगर अभी क्या करें। राजा ने पूरे गाँव में ढंढेरा पीटा, यदि ये हाथी को कंट्रोल में लाएगा उसको मैं क्या करूँगा, अच्छा खासा कुछ दूँगा और मेरी जो लड़की है ये लड़की भी उनके साथ में शादी ब्याह करवाऊँगा। राजा ने बोला और ये तो गया और क्योंकि पूरे गाँव में ढंढेरा पीट गया था और ढंढेरा पीटा था और गया और ढंढेरा पीटने में बोला, ए, शांत रख, मैं हाथी को कंट्रोल में कर लेता हूँ। और हाथी को बहुत घुमाया करे, हाथी थक हाथी पर बैठ गया और इसको जीत लिया। और राजा ने अपनी लड़की, जो सोमश्री नाम की जो लड़की थी, उनकी दिकरी थी, उनके साथ ब्याह करवा दिया। हो गया ऐसे ऐसे दो दो कुसुमश्री आ गई है और ये सोमश्री, ऐसे दो दो लड़की के साथ विवाह हो गए। और वहाँ के गाँव में क्या था, Dhanya Kumar जो था अभय कुमार था नहीं, अभय कुमार तो क्या किया था, जो चंड प्रद्योतन राजा था, उनकी नज़र कैद में था, अभय कुमार। और वहीं के गाँव, सैनिक महाराजा में जो गाँव में जो धुतारा थे, लुच्चे लोग थे, ठग थे, वो सभी को ठग रहे थे। तो गाँव में एक गोभद्र सृष्टि थे। गोभद्र सृष्टि के साथ एक आँख से जो काना था, जो एक आँख से अंधा था, वो गोभद्र सृष्टि के पास गए। सेठ जी मुझे पहचाना? सेठ बोला, कौन? बहुत साल पहले मैं आपके पास एक आँख रख के गया था और आपके पास से मैंने एक लाख रुपया लिया था और आपको मैंने आँख दे दिया था। देखो लुच्चा था, ठगा रहा था। सेठ ने बोला, मैंने कुछ ऐसे आँख लिया नहीं, क्योंकि गोभद्र सृष्टि जो था वो बहुत सज्जन था, ईमानदार था और धर्मी था। इसे आँख लेके किसी का लाख रुपए थोड़े देगा। भाई मैंने नहीं लिए, सब कुछ बताया, फिर भी ये मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। मगर ऐसे बहुत बात चल रही थी, ऐसे चल रहा चल रहा था मैं कि भाई मैंने तुम्हें नहीं दिया है। वो बोला, मैंने आपके पास बाद में बोला, तेरे को कुछ पैसा चाहिए तो पैसा नहीं, मुझे मेरी आँख ही चाहिए। ऐसा पूरा झगड़ा चला, झगड़ा गया राजा के पास, राजा से पूरी बात हुई और राजा से बोल रहा था कि क्या हुआ है। तो ऐसी पूरी बात चल रही थी, राजा के पास पूरा झगड़ा उनका चला और झगड़ा गया तो अभी क्या करना है। तो राजा ने बोला कि अभय कुमार तो है नहीं। बाद में किसी ने बोला कि गोभद्र सृष्टि का यदि जो काम जो कोई करके दे, यदि गोभद्र सृष्टि, एक मिनट, भद्र सृष्टि को समझा दिया उन्होंने कि गोभद्र सृष्टि को कि भाई इस तरह से बात करना, क्योंकि Dhanya Kumar ने बोला कि इस तरह से बात करो, वो आया। बाद में उन्होंने देख बोला कि भाई तेरी बात सही है, मगर मैं राज्य दरबार में तेरी आँख दूँगा, क्योंकि मेरे पास हजार लोगों की आँख पड़ी है, मैं कैसे दूँ। तो वो वहाँ गया और बोला कि देखो इसमें से तेरी आँख जो है वो ढूंढ ले, और यदि तेरी आँख नहीं मिल रही है तो एक काम कर, तेरी ये जो आँख है दूसरी वो दे दे, इसको मैं मैच करके दे दूँ। <laughs> ऐसे बताया। तो बाद में वो धुतारा था वो तो वापस आ गया कि भाई हमारा कुछ चला नहीं है। और गोभद्र सृष्टि जो थे वो खुश हो गए, और उनकी जो लड़की थी सुभद्रा, यानी शालिभद्र की जो बहन है, वो सुभद्रा उनको दे दिया। ऐसे।
पुण्यशाली ऐसे आगे जाते हैं, आगे और राज्य प्राप्त कर रहे हैं। उन्होंने राज्य की, उन्होंने ऐसे आगे आगे जाते हैं, बहुत सारा कौशाम्बी नगरी में जाते हैं, वहाँ भी उनको पत्नी की प्राप्ति होती है, वहाँ का पूरा राज्य का संभाल, पूरा नगर वहाँ स्थापन किया, उनको मान रहे थे और ऐसा करके बहुत सारे उन्होंने पत्नियाँ प्राप्त किया और ये सब प्राप्त किया। मगर ये सबको हमको लगता है कि Dhanya Kumar को इतना मिला, इसमें से हमारा आधा भी मिले ना तो हमारा काम हो जाएगा। आधा नहीं, उनका दसवां भाग का भी हमें मिले तो हमें अच्छा लगता है। मगर मैं इतना बोलूं, ये मिला कैसे? देखो कभी भी है, हमारा अभी बोल रहे हमारा झाड़ा हो गया, अतिसार हो गया, मगर सोचना पड़ेगा कि हमारा ये अतिसार झाड़ा क्यों हो गया, डायरिया क्यों हो गया। तो इसके इस भाव में हमने तो बोलेंगे कि हमने डायरिया हो गया, पूछा डॉक्टर ने मुझे आज कुछ खाया कि नहीं खाया, इसके अगले दिन कुछ खाया नहीं खाया, इसके अगले दिन कुछ खाया तो हाँ। मेरे दोस्तार का शादी था और शादी में गया, खमन ढोकला अच्छे लगे, बहुत खा लिए, हाँ तो इसका ही प्रभाव है। तो हमारे जीवन में कुछ भी होता है वो अगले भाव में कुछ ना कुछ तो हमने किया होगा, तो इसके आधार से मिल रहा है। तो उन्होंने भी क्या किया था कि पूर्व भाव में साधु भगवान को गोचरी बोहराया था, मासक श्रमण के पारणे वाले थे, उन्होंने क्या खीर बोहराया था और खीर बोहराने के बाद उन्होंने जो भावना भावित किया, इसे भावना भावित किया, भावना भावित किया और भावना भावित करने से उनको ऐसा पुण्य, निकाचित पुण्य किया। हम क्या करते हैं, हम अच्छे काम तो करते हैं मगर अच्छे काम करने के बाद उसकी अनुमोदना नहीं करते। आज कुछ भी हमने कुछ देरासर में लाभ लिया, हमने कुछ उपाश्रय में लाभ लिया, हमने कुछ सामायिक किया, हमने नौकर वाले गिना, हम कुछ भी करते, इसके बाद हम अनुमोदना पीछे उसका अनुमोदना नहीं करते। तो हमको क्या करना है, कुछ भी काम करके हमको क्या करना है, अनुमोदना करना है। तो हम अनुमोदना हम क्या करेंगे, तो हमारे जीवन में उन्होंने Dhanya Kumar ने भी पूर्व भाव में बहुत सारी अनुमोदना किया और अनुमोदना के कारण से उनका पुण्य जो था एकदम निकाचित हो गया और उनके कारण से ये सब रिद्धि सिद्धि मिली। मगर इसके और भी एक आगे चीज सुननी है कि हम भगवान जो है उन्होंने ये सब ले लिया और उनकी सुभद्रा सब पत्नियाँ थी और एक बार क्या हुआ, उनकी पत्नी नहला रही थी, स्नान करवा रही थी। देखो भाई पुण्यशाली क्या होता है कि उनकी बीवी उनको स्नान करवाती है। <laughs> बीवी जो स्नान करवाती है और बीवी रो रही थी और वो रोते रोते उनका एक आँसू का बूंद था वो Dhanya Kumar के पीठ पर पड़ा और उनको तुरंत मालूम पड़ा एक गर्म पानी का टिप्पा कैसे आया। देखो ये उनको भेद भी पड़ता है और पत, उनकी पत्नी को तुम्हें कुछ दुख है? तो क्या दुख ऐसा है कि स्वामीनाथ, दुख ऐसा है कि मेरा भाई जो है वो एक एक पत्नी जो है वो छोड़ रहा है। मेरा भाई शालिभद्र, क्योंकि ये सुभद्रा जो थी उनका भाई, भाई शालिभद्र, और शालिभद्र की बत्तीस, बत्तीस थर्टी टू पत्नी है, वो हर रोज एक एक छोड़ रहा है।
तो वो बोल रहा, तेरा भाई जो है वो छोड़ने की इच्छा होती तो एक साथ छोड़ दे, एक एक क्यों छोड़ रहा है? तो वो सुभद्रा बोली, स्वामी कहना तो सहला है, कहना सरल है, मगर पालन करना भारी है। तो तूने अनुमति दिया ना? हाँ दे दिया, चल साइड में हट। तुरंत तैयार हुआ, खड़ा हुआ, शालिभद्र को गए घर पे, चलो भाई दीक्षा लेनी है, एक एक क्या छोड़ रहा है, छोड़ना है सब साथ में छोड़। दोनों ने छोड़ दिया, भगवान के पास दीक्षा ले लिया। मुझे ये चीज कहना है कि पूर्व भूमि में संपत्ति मिली, संपत्ति पर कोई मोह नहीं, और जो मिला इसको तुरंत छोड़ भी दे दिया, इस पुण्यानुबंधी पुण्य का प्रभाव है। मगर हमें तो थोड़ी कुछ संपत्ति मिला है, मगर संपत्ति में इतना राग इतना राग थोड़ा भी छूट नहीं रहा है। तो हमें क्या है, राग कम करना है और भगवान ने जो बताया वो दीक्षा लेना है। खुद खुद महावीर स्वामी भगवान की मैं बात करूं, खुद महावीर स्वामी भगवान और धन्ना ने क्या किया, इतना तप किया, इतना तप किया, वो धन्ना अणगार हम बोलते हैं, भगवान ने को प्रश्न में उसने प्रश्न पूछा गया कि तपस्वी कौन है, तभी धन्ना अणगार छटके पड़ने छठ, उनका रूप जो था इतना चेंज हो गया कि खुद अपनी माता जो कुछ है वो भी उनको पहचान नहीं पाए। ऐसा Dhanya Kumar का क्या है, जीवन चरित्र था। तो हमारे जीवन में भी ध्यान में रखना है कि चरित्र है, चरित्र से हमारा चारित्र का निर्माण करना है, कथा से हमारे जीवन में थाक जो है दूर करना है, चरित्र से हमारे जीवन में चारित्र का निर्माण करना है। तो ये Dhanya Kumar ने इतना सारा प्राप्त किया, किसी में भी राग नहीं किया, जो आया वो भोग दिया, बाद में क्या किया, अंत में चारित्र लिए हमारे जीवन में भी यह करे, हम कुछ भी अच्छा काम करें तो हम गुणों की अनुमोदना करें, वो हमारे जीवन में हम क्या करें वो ध्यान रखें।
Thank you so much Priyank भाई, आपने तो ट्रेलर दिया है एक्चुअली मूवीज के पहले जो ट्रेलर आता है ना, बस तो ये Dhanya Kumar का एक ट्रेलर दिया है कि कितना पुण्यशाली उनका जीव था कि जहाँ हाथ रखो जहाँ पैर रखो वहाँ सोना चांदी हीरे निकलते थे।
हाँ, ये ट्रेलर है,
यानी उनके पिछले कर्मों का ही फल था, पर उसके बावजूद भी उन्हें चारित्र धर्म अंगीकार करने की इच्छा होती है, तो कहीं ना कहीं ये रूट में पुण्यानुबंधी पुण्य ही था कि जिसने उनको चारित्र मार्ग पे भी आगे बढ़ाया। तो यहाँ एक चीज क्लियर होती है कि Dhanya Kumar और धन्ना अणगार ये दोनों एक ही पर्सनालिटी है।
एक ही है।
राइट, बिल्कुल बिल्कुल। तो शायद हमारे जितने भी दर्शक हैं उन्होंने शालिभद्र जी का नाम तो सुना होगा, पर आज आपने शालिभद्र की बहन की जिनके साथ शादी हुई थी वो थे Dhanya Kumar, धन्ना कुमार, और उनका भी आज हमने एकदम संक्षिप्त में उनके जीवन की घटनाएँ देखी और उसके अंदर से डेफिनेटली बहुत कुछ लर्निंग है। प्रियांक भाई ने भी हमें बहुत सारे टेक अवेज दिए और शायद आपने भी ये कहानी सुनते सुनते खुद ब खुद अंदर से टेक अवेज ले लिए होंगे, ऐसा मैं मानता हूँ। मैं चाहता हूँ कि किसी को कोई भी प्रश्न है इस आज की एक कथा के रिलेटेड तो आप प्रश्न पूछ सकते हैं, क्योंकि जैसे कि प्रियांक भाई ने बताया कि जो चरित्र है वो इतना बड़ा है, इतना बड़ा ग्रंथ है और उसको एक सेशन में कंप्लीट करना it's very difficult. But just एक हमको एक उसका जिस्ट मिले, हमको एक इंटरेस्ट क्रिएट हो और उससे आप इनके चरित्र को पढ़ने की शुरुआत करो, इसलिए आज ये सेशन रखा गया है। तो आपको अगर कोई प्रश्न है तो आप रेज भी कर सकते हैं या तो आप टाइप भी कर सकते हो चैट के ऊपर। प्रियंक भाई, एक प्रश्न आया है कि Dhanya Kumar 2600 साल पहले थे और 2600 साल यानी महावीर स्वामी भगवान के कंटेम्प्रेरीज थे, उनके समय में थे, तो उनके समय में महावीर स्वामी भगवान के समय में भी बहुपत्नी प्रथा थी।
हम्म। हाँ, वहां भी बहुपत्नी प्रथा वो टाइम पे भी चल रही थी।
तो, तो जैनिज्म के क्या विचार है बहुपत्नी प्रथा को लेके?
जैनिज्म में भी देखो, जैनिज्म कभी भी, जैनिज्म क्या है वो पहले समझ लेते हैं। जैनिज्म सामान्य रूप से है, एक धर्म है जो जन्म से जैन, अभी के काल में ऐसे मेरे पिता जैन था, मैं भी जैन, मगर पूर्व के कालीन में ऐसा था कि जैन जो है वो जिनेश्वर भगवान की आज्ञा का पालन करे वो जैन, जिनेश्वर भगवान की आज्ञा का जो पालन करे वो जैन। और किसी भी व्यवहार, कोई भी व्यवहार देश काल के अनुरूप रहता है। वो देश काल में वो टाइम पे चल रहा था और किसी को विरोध नहीं था, तो वो टाइम पे बहुपत्नी प्रथा चल रही थी। और जो टाइम अभी ऐसा है कि बहुपत्नी प्रथा अभी नहीं चली, क्योंकि हमारे यहाँ वहां लिखा हुआ है कि जिस तरह से देश और काल चल रहा है उसी तरह से हमें चलना चाहिए। पूर्व के कालीन में थे कि, कि धंधा भी बोले थे कि आमने सामने चल रहा था, अभी के धंधा ऑनलाइन हो गया तो हम भी ऑनलाइन पे आए गए। पूर्व के कालीन में ऐसा था कि गुरु के पास पढ़ रहे थे, हमें अभी थोड़ा कुछ स्थिति बदलाई है, तो के काल के हिसाब से जो तरह से काल चल रहा है देश काल के, उसके हिसाब से चलता है, इसमें कोई बाधक नहीं रहता है।
बिल्कुल। प्रश्न आया है कि आ, आपने कुछ कुछ उनकी जीवन की घटनाएं बताई, पर पूरे उनके जीवन में इतना बड़ा चरित्र था, तो और कुछ अच्छे अच्छे मुद्दे टेक अवेज बताइए ना जो हमें जीवन में बहुत उपयोगी हो।
जीवन में उपयोगी है तो मैं इतना बताऊंगा कि उनके जीवन में से हमें एक चीज सीखनी है कि देखो, उनके तीन भाई निंदा कर रहे थे, उन्होंने तीन भाई की कभी भी निंदा नहीं किया। ये हमारे जीवन में सीखने जैसा है। तीनों भाई जो थे वो मांग रहे थे, जो था इसमें मांग रहे थे। Dhanya Kumar के वो भी मुझे नहीं चाहिए, तुम ही सब ले लो। छोड़ने की वृत्ति हमारे जीवन में भी, घर में भी हमारा ऐसा कभी कभी कभार ऐसा प्रसंग आता है, तो हमारे जीवन में छोड़ने की तैयारी रखना है।
आप बल पे हमें एक चीज़ और सीखना है, आप बल पे खड़ा रहना है, दूसरे के बल पे हमें खड़ा नहीं रहना है, अपना खुद का करना है। Dhanya Kumar में कहीं भी उन्होंने अनीति नहीं किया, सभी जगह नीति पालन किया है। और उन्हों आगे चरित्र में और भी एक चीज़ आती है कि उन्होंने पूरा एक गाँव में तालाब का निर्माण कर रहे थे और उनके पिता भाई सब दुखी हुए थे और वहीं आए थे। तो उन्होंने क्या किया, सभी उनके पिताजी को तो सामने बोल भी नहीं सकते थे कि भाई मेरे पिताजी, और पिताजी को भी शर्म आ गई। तो उन्होंने क्या किया कि तालाब खोदने का काम कोई दूसरे को सौंपा था जो इसका लीडरशिप कर रहा था, और मुख्य था वो Dhanya Kumar था। तो क्या हुआ, तो वो अपने पिताजी थे, तो पिताजी को क्या कर रहे थे कि ये वृद्ध है, उनको कुछ काम नहीं करवाने का। पिताजी है ना, कभी भी है हमारे जीवन में पिता का स्थान बहुत बड़ा ऊँचा है। और पिताजी को अच्छी अच्छी चीज खाने की चीज वहाँ देते थे। पिताजी निर्धन अवस्था में हो गए थे, क्योंकि तुरंत जो लाते तो वहाँ थोड़ा प्रॉब्लम होने वाला था, क्योंकि पहले एक बार प्रॉब्लम हो चुका था। मगर उन्होंने पिताजी का पूर्ण सम्मान किया, अपनी पत्नी जो थी पत्नी का भी आदर सत्कार किया, और उनको जो पिताजी थे पिताजी को भी उनके घर पे लाए थे। बाद में उनकी पहले उनकी पत्नी को लाए, पिताजी को लाए, माताजी को लाए, और उनको भाई इतनी सारे बार चांस दिया, तो समझने के लाने के लिए भी उनको भाई को थोड़ा प्रयत्न किया। जीवन में ध्यान में रखा, किसी व्यक्ति है उनको जिस तरह से समझा सके उसी तरह से समझाना भी चाहिए। ये बहुत सारी चीज हमारे जीवन में इससे जानने के लिए मिलती है।
बिल्कुल बिल्कुल प्रियांक भाई, थैंक यू सो मच। बहुत ही इंटरेस्टिंग चरित्र था, टाइम कहाँ चला गया मालूम ही नहीं पड़ा। और जैसे आपने कहा कि कथा हमारा पूरा थकान उतार देती है, तो डेफिनेटली ऐसे ही कुछ और सुने और सुने और क्या चम, और क्या उनके जीवन में ऐसी घटनाएँ घटी, आ, वो सुनने की इच्छा हो रही थी, पर समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए हम सेशन के विराम की ओर आगे बढ़। Thank you so much Priyank भाई फॉर एक्सेप्टिंग आवर इनविटेशन, और आपका अमूल्य समय आपने दिया Jain Talks के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। सो, इसी के साथ हम विराम की ओर आगे बढ़ते हैं। जगत के सभी जीवों का कल्याण हो, जगत के सभी जीवों का मंगल हो, जगत के सभी जीव हमारे मित्र हैं, कोई भी हमारा वैरी नहीं है, इस भावना के साथ प्रार्थना।
प्रणाम।
અણુ પરમાણુ શિવ બની જાઓ, આખા વિશ્વનું મંગલ થાઓ, સર્વે જીવો મોક્ષે જાઓ. ખામેમી સવ્વ જીવે સવ્વે જીવા ખમંતુ મે, નિત્ય મે સવ્વ ભૂયેસુ વૈરમ મજ્જન કેણઈ, સર્વથા સૌ સુખી થાઓ, પાપ ના કોઈ આચરો, રાગ દ્વેષથી મુક્ત બનીને સમતા સૌ સમાચરો. પ્રણામ. પ્રણામ પ્રિયંકભાઈ.
प्रणाम।